साल 2024 में सावन का महीना शुरू हो रहा है 22 जुलाई को। 22 जुलाई को शुरू हुआ सावन का महीना समाप्त होगा आगे जाके 19 अगस्त को। सावन का महीना की शुरुआत जो है वो भी सोमवार के दिन हो रही है और समाप्ति भी सोमवार के दिन होगी, यानी कि 22 जुलाई को भी सोमवार है और 19 अगस्त को भी सोमवार है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोमवार की पूजा भोलेनाथ की आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ति करती है। विशेष तौर से जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बना है उन बच्चों के लिए सावन का महीना बहुत ही रामबाण है एक तरह से उनकी मनोकामना पूर्ति के लिए। हमारा आज का उपाय बच्चों के शीघ्र विवाह योग बनाने के लिए सोमवार के दिन का है। ये सोमवार कोई भी हो सकता है, यानी कि आपको पहला सोमवार भी हो सकता है अगर ये उपाय आप कर लेते हैं, और ये बीच में भी कोई सोमवार हो सकता है और लास्ट वाला भी सोमवार हो सकता है। तो सोमवार के दिन आप कैसे करेंगे उपाय बता रही हूँ आपको, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारा हिम्मत और हौसला है। आपका शेयर दूसरों के जीवन को में जब लाभ देता है तो आपको भी लाभ ज़रूर और ज़रूर मिलता है। बच्चों के विवाह को लेकर एक छोटा सा उपाय आपको बताने जा रही हूँ, और वो भी सिर्फ एक और एक दिन का, रोज़ाना करने का नहीं है, ना पूरे सावन के महीने में करने का है, ना हर सोमवार करने का है। एक ही सोमवार को करें। कोशिश करें कि जो पहला सोमवार हो उसी दिन कर लें इस उपाय को, अन्यथा बीच में कोई सोमवार आए जो उसमें कर लें, या फिर आखिरी सोमवार तक तो आप कर ही सकते हैं और ज़रूर करें। करना होगा आपको सुबह के समय में नहा धो के आपके घर में अगर तो शिवलिंग है तो आपको शिवलिंग की पूजा आपके घर में ही कर लेनी चाहिए, और आपको ये उपाय भी बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए घर में ही कर लेना चाहिए, अन्यथा आप मंदिर में जाकर भी इस उपाय को कर सकते हैं। यहाँ मैं ये भी जोड़ देती हूँ आपको साथ में कि इस उपाय को माता-पिता खुद कर सकते हैं और बच्चे भी अपने विवाह के लिए कर सकते हैं। आपको एक तो बेलपत्र चाहिए, जैसे कि अभी आपने देख लिया, और एक दीपक चाहिए। अब घर में जैसे आप नहा धो के पूजा करने बैठते हैं तो एक तो जैसे कि मैंने कहा बेलपत्तर और एक दीपक और एक पंचामृत जरूर होना चाहिए। पंचामृत आप जानते हैं सभी कि दूध, दही, घी, शक्कर और शहद से बनता है। इन पांच चीज़ों से पंचामृत तैयार किया जाता है और पांच चीज़ को मिला के जो मिक्सचर होता है उसको आप भोलेनाथ को अर्पित करते हैं। ये आपके पास तैयार होना चाहिए। उस दिन आप पहले से इन चीज़ों के बारे में सोच के रख लें, तैयारी करके रख लें। और माता-पिता अगर करते हों तो वो घर में भी अगर शिवलिंग है तो इसी प्रकार से कर सकते हैं। अब जो मेन चीज़ है आपके पास होनी चाहिए, जिसे आप व्यवस्था ज़रूर करके रखेंगे, ये व्यवस्था आप एक दो दिन पहले ही कर लीजिएगा। ये हैं तांबे के नाग नागिन। इस प्रकार से तांबे के नाग नागिन बाज़ार में जो सोने की दुकान होती है यानी कि सोनार की दुकान होती है तो वहाँ पर भी ये मिल जाते हैं और ये पूजा की दुकान में भी मिल जाते हैं। तांबे के होने चाहिए, ना हमें चांदी के चाहिए ना सोने के, किसी के नहीं चाहिए। हमें सिर्फ और सिर्फ चाहिए ये तांबे के चाहिए। और इससे भी हल्के, ये जो आप देख पा रहे हैं, इससे भी पतली सी तार के बने हुए मिलते हैं, सिर्फ दस और बीस रुपए के। इससे ज़्यादा इनकी कीमत नहीं होती है, बीस रुपए की या दस रुपए के होते हैं। अपनी अपनी जगह पर कीमत रहती है, शहरों की अलग अलग कीमत हो सकती है। और ये चाहिए हमको तांबे के दो पतली पतली तार के नाग नागिन का एक जोड़ा चाहिए। और इनको आपस में आप जोड़े को लपेट देंगे इस मोली के धागे से। मोली का धागा आप लपेट के और सात गांठ लगा दीजिए। लपेटना है आपको एक बार ही और गांठें सात लगानी है जब आप धागा तोड़ रहे होंगे तो। ये आपकी सामग्री तैयार हो गई। अब आपको जो आगे की प्रक्रिया है वो सेम रहेगी, चाहे तो आप मंदिर में जाएं, मंदिर में जाके पूजा करें या फिर आप अपने घर में करें। यानी कि सबसे पहले आप भोलेनाथ के सामने एक दीपक प्रज्वलित करेंगे और एक दीपक प्रज्वलित करने के साथ ही आ, सबसे पहले गणपति भगवान को, माँ पार्वती को, कार्तिकेय भगवान को, शिव परिवार को नमस्कार करके आपके उपाय में विघ्न बाधा और आप बच्चों के विवाह में विघ्न बाधा जो आ रही है उसको दूर करने की विनती प्रार्थना करेंगे। अब आप सबसे पहले भोलेनाथ को जल अर्पित करेंगे। जल अर्पित करने के साथ ही आप अब जो आपके पास बेलपत्र है उसके बीच वाली पत्ती पर चंदन से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं या फिर ओम लिखें और लिखने के बाद उसे उल्टा करके भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित कर दें और ऊपर से थोड़ा सा जल अर्पित कर दें, जल चढ़ा दीजिए। और उसके बाद से आपको हाथ जोड़ के बच्चों के शीघ्र विवाह की कामना करनी है और उपाय में सफलता की कामना करनी है। उसके बाद से इसे वापस उठा लीजिए। बेलपत्र को उठाने के बाद इसे सीधा कर लीजिए। आपने उल्टा चढ़ाया है, अब सीधा कर लीजिए, यानी कि चिकना भाग ऊपर कर लीजिए और माँ पार्वती का जहाँ हस्त कमल है वहाँ पर रख दीजिए इसे। अब तांबे का जो नाग नागिन आपके पास है वो बीच वाली पत्ती जहाँ पर स्वास्तिक का चिन्ह बना हुआ है वहाँ पर वो नाग नागिन का जोड़ा जो बंधा हुआ है मोली से उसे रख दीजिए। रखने के बाद अब आपको जो आपके पास पंचामृत है उसे अर्पित करना है आप भोलेनाथ को। आपके नाग नागिन का जो जोड़ा है वो भोलेनाथ के शिवलिंग को टच करता हुआ हो, ताकि जब आप पंचामृत अर्पित करें तो पंचामृत इस नाग नागिन के जोड़े के ऊपर से होता हुआ निकल जाए, यानी कि जो पंचामृत है वो नाग नागिन के ऊपर भी होना लगना चाहिए, उसके ऊपर से भी निकलना चाहिए। इस प्रकार से उनके आगे आप विनती प्रार्थना करें। पंचामृत अर्पित करने के बाद बच्चों के शीघ्र विवाह की प्रार्थना करें और आप एक मंत्र जो आपके सामने आ रहा है उस मंत्र का जाप करें जो इस प्रकार से है। ओम नागेंद्र हराय नमः, ओम नागेंद्र हराय नमः, ओम नागेंद्र हराय नमः। इस मंत्र का जाप आप अपनी यथाशक्ति करें, यानी कि या तो 21 बार की संख्या में करें या फिर इसे इक्यावन बार की संख्या में करें या 108 की संख्या में इसे करें।
इसमें से जितनी भी आपकी यथाशक्ति हो उतने बार आप जाप कर सकते हैं। मंत्र जाप करने के बाद आप बच्चों के शीघ्र विवाह की prarthana करें। तुरंत विवाह योग बने बच्चों का, रातों रात इससे विवाह योग बनता है। आप इस उपाय को करके देखें। अब जैसे ही आपने ये उपाय कर लिया, उसके बाद शाम तक कभी भी इस नाग नागिन के जोड़े को उठा लें, उठा के एक कटोरी ले लें, वो पानी की भर लें, भर के उसमें नाग नागिन का जोड़ा डाल दें उसमें। ये आपका पानी में प्रवाहित करना हो गया। उसके बाद से थोड़ी देर बाद निकाल के और भोलेनाथ के मंदिर में पहुंचा दीजिए इस नाग नागिन के जोड़े को। और मान लीजिए आपने इस उपाय को मंदिर में किया है, आप पंचामृत लेकर और दीपक लेकर सब चीज़ लेकर मंदिर में गए हैं, वहाँ पर नाग नागिन का जोड़ा आपने अर्पित किया है भोलेनाथ को, तो फिर वहाँ पर सारे उपाय प्रक्रिया इसी प्रकार से करते हुए आप इस नाग नागिन के जोड़े को वहीं पर मंदिर में अर्पित करके आ जाएंगे, छोड़ के आ जाएंगे। आपको फिर उसके बाद से कुछ भी नहीं करना। लेकिन घर में अगर आप उपाय करते हैं तो फिर आप पानी में डाल के और पानी प्रवाहित करने की प्रक्रिया करके और इसे मंदिर में पहुंचा दीजिए। आप देखेंगे राहु केतु शनि इस तांबे के नाग नागिन के साथ एक साथ घर से निकल जाएंगे और तुरंत घर में मंगल कार्य होंगे, बच्चों का तुरंत विवाह योग बनेगा। शिव पुराण का ये उपाय सावन में करते ही 24 घंटे के अंदर अंदर आपको रिजल्ट मिलता है। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, भगवान की कृपा बनेगी आप पर। Thanks for watching.